नमस्ते मैं रेशु ड्रोलिया और www.mintsrecipes.com में आपका स्वागत है अद्रक मिर्ची का रायता बनाने के लिए हमने लिया है दो कब दही, आधा चम्मच मस्टर्ड पाउडर, एक चुथाई चम्मच काला नमक, एक चुथाई चम्मच चीनी, आधा चम्मच तेल, एक चुथाई चम्मच राई, एक चुथाई चम्मच लान मिर्च पाउडर, घिसी हुई अद्रक, दो पीस का टीवी हरी मिर्चा, और एक चुथाई चम्मच नमक चलिए अब हम अद्रक मिर्ची का रायता बनाते हैं तो अद्रक मिर्ची का रायता बनाने के लिए हमें दही चाहिए हमने ये दही ले लिया है दही को हमने मत्था नहीं है दही को मत्ने की जरुरत नहीं है अब इसमें हम गिसी वी अद्रक डाल देते हैं कटी वी हरी मिर्चा डाल दीजे पिसी हुई राई का पाउडर डाल दीजे कारा नमक डाल दीजे सादा नमक भी डाल देंगे और लास्ट में हम दही में मीठा पन लाने के लिए चीनी डाल देते हैं दही तो अल्रेडी हलका मीठा होता है लेकिन चीनी डाल देने से इसमें मिठास अच्छी आती है तो आप चीनी भी थोड़ा सा डालिएगा और सभी मसालों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे मसाले सारे मिक्स हो गए हैं अब इसमें हम उपर से छौक लगा देंगे छौक लगाने के लिए अब हम गहरे चम्मच में थोड़ा सा तेल डाल देंगे धीमी आज पर रखकर तेल को गरम करेंगे तेल जब हलका गरम हो जाए तब इसमें राई डाल दीजिए राई जब पुरी तरीके से फूट जाए तब हम गैस को बंद कर देंगे बंद करने के बाद हम इसमें थोड़ा सा लानमिर्च पाउडर डाल देंगे और जो हमने ये राईता तयार किया है इसके उपर से हम छौक लगा देंगे देखिए हमारा अद्रक मिर्ची का राईता तयार हो गया है अब आप इसे मिक्स करके सर्फ कर सकते हैं मेरी और भी रेसिपीज देखने के लिए आप www.mintsrecipes.com पर विजिट कर सकते हैं नमस्ते कर सकते हैं